हेलो एवरीवन, तो वीआईटी ट्रिपल ई का रिजल्ट आ चुका है। बहुत सारे बच्चे हैं जिनका एक ड्रीम कॉलेज होता है वीआईटी, और वो वीआईटी में ही एडमिशन लेना चाहते हैं, और वो ये भी चाह रहे हैं कि हमको यहाँ पर सीएस ब्रांच मिल जाए, कोई दूसरी ब्रांच नहीं चाहिए। तो सर रिजल्ट में हमको रैंक पता चल गई है, एक ईमेल आया है जिसमें शेड्यूल लिखा है, उनकी फीस लिखी हुई है, वो हमको सर फॉलो करना है। क्या कट ऑफ होंगी, क्या शेड्यूल होगा, ये ईमेल जो है कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें मैं बोलूँगा सारी टर्म्स एंड कंडीशन और गाइडलाइन उन्होंने वहाँ पर प्रॉपर मेंशन कर रखी है। तो अगर आपको वीआईटी की काउंसलिंग करानी है तो आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं, वो आपको कम्प्लीटली हेल्प आउट करेंगे। और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि जो भी ईमेल आया है मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। इसके बियॉन्ड भी अगर कोई भी गाइडलाइंस का ईमेल आता है तो आप मुझे ईमेल वो फॉरवर्ड करेंगे ताकि हम आपकी और अच्छे से हेल्प कर पाएँ। और अगर कुछ बच्चे मुझे क्रेडेंशियल ईमेल कर देते हैं तो मैं इसको लॉगिन डैशबोर्ड में प्रॉपर ओपन करके लाइव चॉइस फिलिंग फिल करके दिखा सकता हूँ। मेरे पास में कुछ प्रीवियस हैं स्क्रीनशॉट्स वगैरह, तो मैं उनकी हेल्प से अभी समझाने की कोशिश करूंगा। सबसे पहला इंपॉर्टेंट स्टेप है शेड्यूल। तो शेड्यूल क्या है, फेज वाइज होता है, है ना। तो फेज वन में वन रैंक से ट्वेंटी थाउजेंड रैंक तक के बच्चे यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे। जो फेज टू होगा उसमें ट्वेंटी थाउजेंड वन रैंक से फोर्टी फाइव थाउजेंड रैंक तक के बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे। ये फेज टू है। और मेरा मानना है कि भाई फेज वन और टू ही इंपॉर्टेंट है, है ना। जिस अकॉर्डिंग आप यहाँ पर कट ऑफ देख रहे होंगे वीआईटी वेल्लोर की और वीआईटी चेन्नई की, है ना। तो थर्टी फाइव थाउजेंड तक कैटेगरी फाइव में सीएस से रिलेटेड ब्रांच वेल्लोर की क्लोज कर जा रही है। सिमिलर वे में अगर आप चेन्नई देखेंगे तो थोड़ा सा फोर्टी फाइव तक चली जा रही है, है ना। It's mean कि फेज वन में category one category two full हो जाएगी, फिर थ्री फोर फाइव बचती है। मैं आपको कंडीशन बता दे रहा हूं। सेम चीज फिर जब फेज टू में आप आओगे तो सिर्फ थ्री फोर फाइव बचेगा और उसमें पार्टिसिपेशन होता है। वन टू का तो ऑप्शन ही नहीं आता चॉइस फिलिंग में। तो इसलिए चॉइस फिलिंग ना बहुत सिस्टमैटिक करनी है और इस पर हम डिटेल्ड वीडियो अलग से लाएंगे चॉइस फिलिंग को लेकर। प्रोसेस क्या है, प्रोसेस अभी मैं आपको सारा ब्रीफ करूंगा। ईमेल आप लोग सारे चेक कर लेना। तो आप सभी को प्रोसेस शेड्यूल प्रॉपर ईमेल आ गया होगा। ये वीआईटी की ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको यहाँ से वीआईटी के रिजल्ट पे जाके लॉगिन करना है। आप अगर मुझे क्रेडेंशियल ईमेल कर देंगे तो मैं आपको और अच्छे से सारी चीज़ें बता पाऊंगा। इन्होंने इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर सारे लिख रखे हैं। मैंने इस ईमेल का एक पीडीएफ बना दिया हुआ था, आप इस ईमेल को देख सकते हैं, है ना। ये टॉप में पूरा हेडर लगा है और twenty six of April twenty twenty three को आया है, है ना। सबसे पहले मैंने ही बताया था कि आपका शेड्यूल और रिजल्ट कब आएगा वीआईटी में, because किसी को भी इंफॉर्मेशन नहीं थी।
और ये बच्चे की जैसे जो रैंक है यहाँ पे आपकी आपको रैंक अपनी दिख रही होगी, है ना। फिर उसके बाद में इन्होंने पोर्टल का लिंक दे रखा है, है ना, जिसमें से ये लॉगिन ईमेल और अपना पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे। और अगर लॉगिन नहीं हो रहा है, इनकेस कुछ भी ट्रबल फेस कर रहे हैं, कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो then आप उसको फॉरगेट कर सकते हैं। फॉरगेट करने में आप न्यू पासवर्ड जनरेट करेंगे तो V I T triple E में कुछ अलग सा इंटरफेस आएगा जिसमें से फिफ्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ की फीस पेमेंट करने की बात बोलेगा। उसके बाद में there is no management quota, we do not charge any capitation fee, we do not have any admission agent. तो इन चीज़ों का यार तीनों का बहुत ध्यान रखें प्रियोरिटी में। और अगर आपको मेन कैंपस में और चेन्नई कैंपस में एडमिशन चाहिए तो एक लाख से अंदर रैंक होनी चाहिए, तभी आप एलिजिबल होते हो। एक लाख रैंक से अगर ऊपर होगी तो आपकी एलिजिबिलिटी नहीं होती है। अगर आपका वन लाख रैंक से अबव है तो आप ए पी के लिए और भोपाल के लिए आप फेज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला स्टेप है कि आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, है ना। रजिस्ट्रेशन करने के साथ साथ आपको फिफ्टी नाइन हंड्रेड रुपीज की पेमेंट करनी है, five thousand plus G S T plus eighteen percent G S T, okay. उसके बाद में यहाँ पर शेड्यूल दिया हुआ है, एक बार हम शेड्यूल में आना चाहेंगे, है ना। सबसे पहले अगर हम देख लें फेज वन, वन रैंक से ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में जो बच्चे आ रहे हैं, है ना, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना, उनको ट्वेंटी एट से पहले पहले, ये लास्ट डेट है, ये ध्यान रखना, ये लास्ट डेट जो काउंसलिंग फीस पे करने की, अगर आपने फिफ्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ नहीं पे किए जो कि नॉन रिफंडेबल है तो आप पार्टिसिपेट करने के लिए एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। फेज वन वाले हैं तो उनके डैशबोर्ड एक्टिव हो जाएंगे, है ना, उनको फीस पे करनी है और उसके बाद में चॉइस फिलिंग करना है। दो दिन का चॉइस फिलिंग का समय दिया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चॉइस फिलिंग की भी वीडियो आज आपको मिल जाएगी, है ना, तो चॉइस फिलिंग वाली वीडियो आप जरूर देखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ भी प्रॉब्लम आए तो आप हमारी टीम से जरूर बात करें। सेकेंड ऑफ मई को हमारा अलॉटमेंट आउट हो जाएगा, रिजल्ट्स आ जाएंगे सेकेंड ऑफ मई को। उसके बाद में आपको टू से सेकेंड ऑफ मई से एट्थ ऑफ मई के बीच में जो पार्शियल पेमेंट या फुल फी पेमेंट का ऑप्शन है वो करना पड़ेगा। लास्ट डेट ये दे रखी है sixteen five twenty twenty three, जिसमें से आपको जो पेंडिंग ड्यू होगा वो आपको क्लियर करना होगा। सेम ये प्रोसेस है वो आपका रिपीट करेगा ऐसे फेज वाइज सेम एक्टिविटी के द्वारा। उसके बाद में थोड़ा सा ये जो बैलेंस फीस वगैरह का फॉर्मेट है ये क्या है, ये मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। इस पी डी एफ को आप भी देख सकते हैं बहुत अच्छे से, है ना। यहाँ पर इन्होंने थोड़ा सा दिया हुआ है, जैसे ग्रुप ए है और ग्रुप बी है, तो इन्होंने कुछ ब्रांचेस ग्रुप ए में और बी में डिवाइड कर दी हैं। जैसे अगर हम टोटल फीस की बात करें तो one lakh ninety one ninety eight thousand है कैटेगरी वन में, कैटेगरी टू में हमारी है three lakh seven thousand, category three में है four lakh five thousand, category four में है four lakh forty eight thousand, अब ये जो एडवांस फीस पेमेंट का है, जैसे आपको अलॉटमेंट आएगी आपको ये वाली फीस पे करनी होगी। अगर आपको इधर अलॉटमेंट आती है तो आपको इस अकॉर्डिंग पे करनी होगी। फिर जो भी बैलेंस बैलेंस फीस होगी as per the given time schedule की जो last date of balance pending due का है उसके अकॉर्डिंग आपको फीस पे करनी होगी। ये कंप्लीट प्रोसेस है, ये सबको गाइडलाइन आ गई होंगी ईमेल पे। इसी तरीके से वीआईटी की काउंसलिंग के रिगार्डिंग और भी वीडियो चाहिए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और एट the end यहाँ पर शेड्यूल एक बार फिर से दिख रहा होगा, कट ऑफ्स भी दिख रही होंगी, तो पोस्ट करके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं। सिर्फ careerkick JEE चैनल पे ही वीआईटी की काउंसलिंग होती है।